आज हम हम लोग महात्मा गांधी का क्या योगदान है भारतीय भारत के स्वतंत्रता संग्राम में और महात्मा गांधी कैसे व्यक्तित्व थे with respect to the GK, इस पे हम लोग आज डिस्कशन करेंगे। हम ये पच्चीसवां सेट है हमारा और इसका शीर्षक है revisiting Mahatma Gandhi with respect to freedom struggle, tracing contribution of Mahatma Gandhi in the struggle for freedom. अगर आप BPSC PT, JPSC PT, NRA, CET, CLAT, JPSC, BSSC, SSC, railway recruitment board या कोई अन्य एग्जाम का देने की सोच रहे हैं तो एक बार इस सेट को ज़रूर करके देखिएगा। कुछ कुछ बेसिक्स ऑब्जेक्टिव्स हैं और घटना से संबंधित प्रश्न को इस तरह से बनाया गया है कि आप पूरा कहानी का जो सीक्वेंस है ये इसमें कवर किया गया है। इंडिवर फॉर यू आप देख रहे हैं और ये पच्चीसवां सेट आप ज़रूर बना के देखिए, आपको जीके का प्रश्न करने में बहुत मदद मिलेगा। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। सारे प्रश्न हिंदी अंग्रेजी दोनों भाषा में है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ हुआ था? Where had Gandhi ji use satyagraha for the first time? तो ये जगह था ट्रांसवाल, दक्षिण अफ्रीका में। एक्चुअली में हुआ क्या था कि वहाँ पे ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट कुछ डिस्क्रिमिनेशन का जो रंग भेद या विभेद का नीति लाया था 1906 में, उसके खिलाफ उन्होंने वहाँ शुरू किया था। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, गांधी जी 1914 से 18 जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उस समय ब्रिटिश को मदद किए थे, ब्रिटिश सरकार को, इस आशा में कि सहयोग के प्रतिफल में ब्रिटिश स्वराज दे देगा, इसलिए उन्हें क्या कहा जाता है? आप ये प्रश्न बहुत आसान है, थोड़ा लंबा देखने में आपको वो हो रहा होगा। Gandhi ji has helped the British at the time of First World War 1914 to 18 in the hope that the British would give Swaraj in return for cooperation. So what they are called? He is called recruiting sergeant, माने भर्ती करने वाला सार्जेंट। गांधी जी बहुत मदद किए थे, बहुत सारे लोगों को बोले कि भाई जब हम विश्व युद्ध में इंग्लैंड का जीत हो जाएगा तो वो हमें स्वराज इंडिया को दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं जो सबसे हिटेड सवाल है, भारत का पहला सत्याग्रह। हाँ, 1917 में चंपारण सत्याग्रह के लिए गांधी जी को निमंत्रण कौन दिया था? Who had given invitation to Gandhi ji in the year 1917 for Champaran Satyagraha? इनका नाम है राजकुमार शुक्ला। देखिए अब एक्चुअली में ऐसे समझिए कि चंपारण में एक्चुअली में हुआ क्या था, वहाँ पे ना तीन कठिया सिस्टम लगाया गया था। मतलब तीन कठिया मतलब 20 कट्ठा एक बीघा होता है, एक बीघा में तीन कट्ठा में आपको इंडिगो प्लांटेशन करना ही करना है। और इसी वजह से जो भारत के लोग थे, जो कृषक थे, जो किसान थे, वो रिफ्यूज़ किए कि उनको उस उस हिसाब का कीमत नहीं मिलता था। तो गांधी जी जब वहाँ पे गए तो बहुत सारा रिसर्च वहाँ पे की। वहाँ करीब छः से आठ हज़ार किसानों का वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए, फिर उससे जिरह किए। उसके बाद सरकार ने क्या किया कि एक इंक्वायरी कमीशन अपॉइंट किया। बाद में क्या हुआ, जब आंदोलन सफल होते देखा तो सरकार और जो खेतिहर थे उनके बीच में समझौता हुआ और 25 परसेंट जो अमाउंट वो इलीगली इलीगली ले लिए थे उसको वो वापस कर दिया। तो पहला सफल प्रयोग सत्याग्रह का गांधी जी का चंपारण में हुआ था और ये इंडिगो प्लांटेशन से संबंधित था। बाकी आप डिटेल्स देख चुके हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल कब की? When did Gandhi ji done fast unto death for the first time? ये था मामला Ahmedabad Mill Strike का। देखिए ये घटना है 15 मार्च 1918 का। एक्चुअली में हुआ ये था कि वहाँ पे प्लेग फैल गया था। प्लेग फैलने की वजह से जो मिल मालिक थे वो, वो क्या किए कि वर्कर को अट्रैक्ट करने के लिए 75 परसेंट उसका वेतन बढ़ा दिए और जैसे ही प्लेग ख़त्म हुआ उस तब फिर वो वेतन को कम करके 20 परसेंट कर दिए। तो गांधी जी इसमें भूख हड़ताल किए थे और अंत में हुआ क्या था कि मिल मिल का जो मालिक थे वो 35 परसेंट इंक्रीमेंट करके वेतन दिया, तब जाके ये आंदोलन ख़त्म हुआ। अब नेक्स्ट देखिए सवाल, सब देखिए क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में करीब करीब रखा गया है। वैसे कुछ रैंडमली भी सवाल मिलेंगे आपको, लेकिन जो सवाल का जो फैक्ट है पूरा प्रश्न ही इंफॉर्मेटिव है। आप एक एक जो फैक्ट है घटना से संबंधित गांधी जी के योगदान और जो चंपारण, खेड़ा, Ahmedabad Mill Strike, ये सारे जो आंदोलन हुए थे उस उसको जोड़ के एक एक सीक्वेंस को ध्यान से रखा गया है। चलिए सवाल देखते हैं, कर नहीं आंदोलन कहाँ से जुड़ा है? No tax movement is associated with which place? ये खेड़ा गुजरात से संबंधित है, 1918 में हुआ था। एक्चुअली में इसमें हुआ था कि गांधी जी और वल्लभ भाई पटेल का योगदान था इस मूवमेंट में। और एक्चुअली में हुआ यह था कि उस साल प्रोडक्शन में शॉर्टफॉल हुआ, मतलब प्रोडक्शन में कमी हुआ था और इसके वजह से क्या हुआ कि ब्रिटिश लोग कर मांगते थे तो जो कृषक थे वो रिफ्यूज़ कर दिए, बोल दिए कि नो टैक्स मूवमेंट, हम कर देंगे ही नहीं, कर देंगे नहीं। अंत में क्या हुआ कि ब्रिटिश जो अपना पॉलिसी चेंज किया और बोला कि जो फार्मर सक्षम है, मतलब जो धनी फार्मर है या सक्षम फार्मर है, सिर्फ वही अपना इच्छा से कर दे सकते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की बैठक तेईस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस को कहाँ हुआ था? अब देखिए इसी बीच में क्या हुआ, अठारह के बाद उन्नीस का मामला आया। जानते हैं Jaliawala बाग का जो घटना है तेरह अप्रैल का, कितना खतरनाक जनरल डायर के द्वारा किया गया था, कितने सारे लोगों को मार दिया गया था। तो इस वजह से ना भारत में हिंदू मुस्लिम एकता का एक लहर फैला था और उस लहर का प्रयोग गांधी जी ने बखूबी किया और दोनों जो लोग थे हिंदू मुस्लिम सब एक साथ मिलकर आज़ादी के दे आज़ादी के आंदोलन को एक नई दिशा दी थी। तो उसी का ये रिजल्ट था, खिलाफत कमेटी बना था। Where the meeting of All India Khilafat Committee was took place on twenty third November nineteen nineteen, ये दिल्ली में हुआ था। एक्चुअली में हुआ ये था कि खिलाफत मैनिफेस्टो जारी हुआ था और उसमें यह बताया गया था कि जो ब्रिटिश क्या है वो खलीफा का प्रोटेक्ट करेंगे, उसका बचाव करेंगे। और इसी से जो खिलाफत आंदोलन क्या किया कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ मिला और जो असहयोग आंदोलन था एनसीएम noncooperation movement, उसमें कांग्रेस का साथ दिया था। नेक्स्ट सवाल देखिए, असहयोग आंदोलन शुरू करने के पीछे निम्नलिखित में से कौन-कौन से कारण थे? सही उत्तर चुनिए। Which one of the following are the reasons of starting non cooperation movement, choose the correct answer. पहला है रॉलेट एक्ट, Jaliawala Bagh hatyakand. बी है हंटर कमेटी। अब देखिए Jaliawala Bagh hatyakand हुआ था और उसको उसकी जांच के लिए हंटर कमेटी गठित हुआ था। इसी बीच में क्या किया, भारतीय लोग स्वराज का मांग जोड़ पकड़ने लगा कि स्वराज लेके रहेंगे, क्योंकि वो तो जो प्रथम विश्व युद्ध से ही लोग तैयार थे कि भाई वो जीत के अगर ब्रिटिश जीतता है तो हमें स्वराज दे देंगे। तो यहाँ देखिए सारे ऑप्शन सही हैं। आइए सीक्वेंस इसलिए बनाया गया है कि आप जान लीजिए कि असहयोग आंदोलन शुरू करने के पीछे इतने सारे कारण थे। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। गांधी जी ने किस कार्रवाई को हिमालयन ब्लंडर कहा है? Which act is called by Gandhi ji as a Himalayan blunder. अब आप समझ ही गए होंगे ये कौन सा आंसर होगा, Jaliawala Bagh hatyakand. नेक्स्ट सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन देशव्यापी था? Which of the following movement was a nation wide movement. देखिए एक्चुअली में हुआ इसके पहले देखिए चंपारण हुआ, खेड़ा हुआ, Ahmedabad Mill Strike हुआ, रॉलेट एक्ट हुआ, ये ऑप्शन में भी दिया हुआ है। तो अब आप समझ गए होंगे सीक्वेंस के हिसाब से, लेकिन जैसे ही आपको ये सवाल ऑप्शन के रूप में मिलेगा तो वहाँ कंफ्यूजन होगा, इसलिए इस सवाल में ऑप्शन रखा गया है। तो देखिए इसका सही आंसर होगा रॉलेट सत्याग्रह।
इसमें नो अपील नो वकील नो दलील था, तो सारे लोग इससे आपत्ति थे। जैसे चंपारण में जो इंडिगो प्लांट इंडिगो प्लांटर थे, कृषक थे, नील की खेती से जिनको ऐतराज़ था वो थे। Ahmedabad Mill Strike में कॉटन मिल का समस्या था। खेड़ा में कृषि का आंदोलन वो गुजरात से संबंधित था। लेकिन रॉलेट एक्ट ऐसा था पूरा देश को खड़ा कर दिया एक साथ, पूरा देश भर में नेशन वाइड फैल गया। कारण यही था, नो अपील नो वकील नो दलील, और शक के आधार पर गिरफ्तार करेंगे, सजा देंगे। ठीक है, तो ये नेशन वाइड मूवमेंट था। अगला सवाल देखिए, असहयोग आंदोलन की अनुमति किस अधिवेशन में बनी? एक्चुअली में एक स्पेशल सेशन हुआ था कांग्रेस का, इन विच, देखिए इस इंग्लिश में, in which special session of Congress was the non cooperation movement accepted. तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट हुआ था ये कलकत्ता में, और इसके अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय। देखिए असहयोग आंदोलन का एक और अधिवेशन 1920 में भी हुआ था नागपुर में, असहयोग आंदोलन के साल में, है ना, तो नागपुर में भी हुआ था, उसके अध्यक्ष थे सी विजय राघवाचार्य राघवाचार्य। और उस समय यह प्रस्ताव पारित हुआ था कि reconstitution of working committee working committee of Congress on linguistic basis, मतलब भाषाई आधार पर कांग्रेस के वर्किंग कमेटी का गठन। नेक्स्ट सवाल देखिए, असहयोग आंदोलन असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव, देखिए ये दो दो बार लिखा गया है। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव के मुख्य बातें क्या क्या थी? असत्य कथन चुने, choose the untrue statement, what were the main things of the proposal of the non cooperation movement. असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव में क्या क्या मुख्य बात था? पहला था सरकारी उपाधि एवं अवैतनिक सरकारी पदों को छोड़ना, सरकारी उत्सवों का बहिष्कार, सरकारी स्कूल एवं कॉलेज का बहिष्कार, वकीलों द्वारा न्यायालय, दो दो बार यहाँ भी न्यायालय न्यायालय का बहिष्कार, ये एक ही बार होगा, न्यायालय का बहिष्कार, विदेशी सामान सामानों का पूर्णतः बहिष्कार और उपरोक्त सभी। इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी। ये सारा प्रपोजल जो बना था कि नॉन कोऑपरेशन में ये सारे बात रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिए, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश सरकार के सहयोग के बदले महात्मा गांधी को कैस, कैसरे हिंद की उपाधि कब मिला था? During the First World War, when Mahatma Gandhi received the title of Kaisar Hind in return of in return for the cooperation of the British government. अब देखिए प्रथम विश्व युद्ध चौदह से अठारह तक चला था, तो ऑब्जेक्टिव सवाल में आपको कंफ्यूज करने के लिए चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस भी ऑप्शन में रह सकता है, तो आप ध्यान रखें कि प्रश्न का सही उत्तर उन्नीस सौ पंद्रह है।
अब देखिए एक और इसी से रिलेटेड सवाल है, असहयोग आंदोलन शुरू होने के बाद राय बहादुर की उपाधि कौन वापस किया? Who return the title of Rai Bahadur after non cooperation movement started? इनका नाम था जमुना लाल बजाज, ये बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए, इसी से संबंधित है, अंग्रेज जमुना लाल बजाज को राय बहादुर की उपाधि क्यों दिया था? अभी तो आपने सुना कि वो वापस क्यों, कब किए, किनको मिला था, आप बताइए कि क्यों उपाधि वापस है। Why did Jamnalal Bajaj assign the title of Rai Bahadur by the British government? देखिए ये भी देश के मतलब अभिन्न योगदान है इनका कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो ब्रिटिश गवर्नमेंट जमुना लाल बजाज को ऑनररी मजिस्ट्रेट बनाया था और वो क्या किए, provided money for the war fund, युद्ध के लिए जो फंड बना था उसके उसमें ये मदद किए थे, पैसा दिए थे। They conferred on him the title of Rai Bahadur, इसलिए अंग्रेज अंग्रेज इनको राय बहादुर की उपाधि दिया था युद्ध के लिए कि भाई युद्ध जीतो, लो पैसा और घसको यहाँ से। नेक्स्ट सवाल देखिए, असहयोग आंदोलन के बाद स्थापित अध्ययन संस्थानों को क्रमानुसार सजाएं। ठीक है, तो arrange institutions according to their date of foundation during non cooperation movement, NCM वही शॉर्ट में लिखा हुआ है। ये है काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ और नन ऑफ these. तो देखिए इसमें ऑप्शन है काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ। हम देखिए का सबसे पहले स्थापना हुआ था बिहार विद्यापीठ का 6 फरवरी 1921 को, काशी विद्यापीठ है 10 फरवरी 1921 को और गुजरात विद्यापीठ है 18 अक्टूबर 1920 को। तो यहाँ पे देखिए 3 होगा, 3 के बाद 2 होगा और 2 के बाद 1 होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। ठीक है, तो आंदोलन साथ साथ भी चल रहा था और शिक्षण संस्थान गांधी जी के द्वारा ही डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से स्थापित हो रहे थे विद्यापीठ। असहयोग आंदोलन के समय वकालत का बहिष्कार किन किन व्यक्तियों ने किस स्थानों पर किया, उनमें से कौन सुमेलित नहीं है। During the non cooperation movement which of the following person and places are matched correctly about the people who boycotted advocacy. अब देखिए चितरंजन दास बंगाल में बाइकाट किए, मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू उत्तर प्रदेश में, वल्लभ भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल गुजरात में, राजेंद्र प्रसाद बिहार में, चक्रवर्ती राजगोपालचारी मद्रास में, आसफ अली दिल्ली में। तो ये सारे जितने ऑप्शन हैं ये सारे सही है, कोई भी सुमेलित नहीं है ऐसा नहीं है, सारे सुमेलित हैं। आपकी जानकारी के लिए इस तरह के ऑप्शन इसलिए रखे गए हैं कि आप ये इन चीज़ों को ध्यान रखिए कि ये सारे जो चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, चक्रवर्ती राजगोपालचारी, राजा जी, आसफ अली, ये सारे लोग एडवोकेट थे और इन सारे लोगों ने असहयोग आंदोलन के समय अपने अपने स्टेट में जहाँ से जो बिलोंग कर रहे थे उस समय है ना, उस वहाँ से वो उन्होंने वकालत का बहिष्कार किया। नेक्स्ट सवाल देखिए, गांधी जी के आह्वान पर असहयोग आंदोलन के खर्च की पूर्ति के लिए 1921 में किस संगठन की स्थापना की गई थी? Which organization was established in 1921 to meet the expenses of non-cooperation movement on Gandhi's call? इसका नाम था तिलक स्वराज फंड। इस समय सोचिए, उस जमाने में लोगों ने इस फंड में करीब एक करोड़ से अधिक राशि जमा किया था। सोचिए गांधी जी का एक कॉल कितना रिस्पॉन्सिव था। नेक्स्ट सवाल देखिए, 4 मार्च 1910 को किस गुरु गुरुद्वारे में जहां पर शांतिपूर्ण सभा चल रही थी, सैनिकों द्वारा गोली चलाने से करीब 70 लोगों की जानें चली गई। On March fourth 1910 in which Gurdwara where a peaceful gathering was going on, about 70 people lost their lives due to firing by soldiers. तो ये गुरुद्वारा का नाम है ननकाना गुरुद्वारा। आप देख रहे हैं इंडिवर फॉर यू, और इस सीरीज में ये भी चार पांच सीरीज चलेगा गांधी जी से संबंधित और राष्ट्रीय आंदोलन संबंधित। ये पूरा गांधी युग ही समझिए कवर करे किया जाएगा इसमें। आप देखते रहिए इंडिवर फॉर यू और थैंक्स फॉर वॉचिंग।